अबर कर आई है आज मैं प्रारम में कुछ मंत्रियों से बात की थी जहारा स्थिती जरा बिगड रही है जहां तक वैक्सिन का थवाल है वैक्सिन के स्थिती और डिस्टुपिशन को लेकर भी जो कुछ भी चर्चाए हुई है एक प्रकार से बिडिया में जो चलता है वो अलग चीज होती है हमें तिन चीजों को अथेंटिकली ही आगे बढ़ना पड़ेगा क्योंकि हम सिस्टिम का हिस्सा है लेकिन फिर भी काफी चित्रस प्रष्ट हुआ है एक समय था है जब हम सभी के सामने चुनोती एक अंजान ताकत से लड़ने की थी लेकिन देश के संगधित प्रयासों ने इस चुनोती से मुकाबला किया नुक्षान को कम से कम रखा आज रिकवरी रेट और फेटरलिटी रेट दोनों ही मामलों में भारत दुनिया के अधिकतर देशों से बहुत संभली हुई स्थिति में है हम सभी के अथक प्रयास से देश में टेस्टिंग से लेकर टेटमेंट का एक बहुत बड़ा नेटवर्क आज काम कर रहा है कि इस नेटवर्क का लगातार विस्तार भी किया जा रहा है पी-एम कैर्स के माध्यम से ऑक्सीजन और वेंटिलेटर सुखलब्द कराने पर भी विश्तार से जोर है कोशिज यह है कि देश के मेडिकल कॉलेश और जिला अस्पतालों को ऑक्सीजन जनरेशन के मामले में सेल्फ सेप्सिजन बनाया जाए इसलिए अभी 160 से जादा नए ऑक्सीजन प्लांट्स के निर्मार की प्रक्रिया अल्डेडी शुरू की गई है पी-एम कैर्स भंड से देश के अलग-अलग अस्पतालों को हजारों नए वेंटिलेटर से मिलने भी सुरिश्चित हुए है